तो सबसे पहले तो आप लोग मेरे माइनक्राफ्ट का वर्जन देख लो देना हम चले जाते सेटिंग्स के अंदर टच के अंदर यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने अपने न्यू टच कंट्रोल्स 1.19 में अनलोग कर दिये तो ही गेमर्स केस्यों सबी लोग उमित करता हूं सबी लोग अच्छे होंगे आज की वाली वीडियो में आपको बताने वाला हूं जा आप माइनक्राफ्ट 1.19 में न्यू टच कंट्रोल्स को कैसे अनेबल कर सकते हो अगर आप पूरी वीडियो में ने स्टेब बाई स्टेब में बताया है तो पूरी वीडियो देखना अगर कोई इश्यू आए तो मुझे कमेंट्स में बता देना अगर आप पूरी वीडियो नहीं देखए तो आपको जो है काफी सारी दिक्कते आ सकती है तो चलो फटाफट से भी ना टाइम वेस्ट करें वीडियो को स्टाट करते हैं तो आपको Minecraft 1.19 में न्यू टच कंट्रोल्स अनेवल करने के लिए एक एप की जोरत पढ़ेगी जिस एप का नाम है Quick Editor यह एप आपको Play Store पर आसानी से मिल जाएगा या फिर मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसका लिंक दे दूँगा अपने Android फॉल्डर में सबसे पहले आपको Android फॉल्डर में जाना डाटा वाले फॉल्डर में चले जाना है एंड उसके बाद में यहाँ पर आपको Com.Mojang वाला फॉल्डर दून लेना तो सबसे पहले मैं भी दून लेता हूं प्रोसेस को बिल्कुल दियान से देखना एंड वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना तो आप यहाँ पर देख सकते हो Com.Mojang वाला फॉल्डर यहाँ पर आपने सामने आ चुका है तो इसके उपर आपको क्लिक करने के बाद में फाइल के उपर क्लिक करना है इसके उपर आपको क्लिक करने के बाद में और आपकी सामने कुछ 弟 नबर क्लिक करना है यहांपर अपने कीबौड से एक इसमें ते रही को बटन निए視के बाद में का इसको सबसें करने नहीं हुए तो सबसे पहले हम खोल लेते हैं यहां पर आप अपना माइन क्राफ्ट का वर्जन देख सकते हो 1.19 नहीं है तो में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो का लिंक दे दूगा भी ना पासवड के आप वहां से बीना जंजट के 1.19 डाउनलोड कर सकते हो आप में से काफिस लोग कहते हैं कि इस नए कंट्रोल में बॉर्ट चलाना काफिस जादा मुस्किल है तो यहां पर आप देख सकते हो बॉर्ट आसानी से चल जाती है तो यह भी अपडेट में फिक्स हो चुका है चलिए आज की वाली वीडियो में बस इतना ही ऐसी वीडियो तक तक के लिए बाबाई